हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस video में एक नए टॉपिक के साथ। आज के इस video में हमारा नया टॉपिक है नोबेल प्राइज़। 2019 में नोबेल प्राइज़ की घोषणा की गई थी और छः क्षेत्रों में जो नोबेल प्राइज़ दिया जाता है वो पिछले वर्ष 2019 में दिया गया है। तो आइए कुछ और बातें, महत्वपूर्ण बातें जानते हैं इस video में। अब स्टार्ट करते हैं अपना video. नोबेल पुरस्कार जो 2019 में दिया गया था वो नोबेल फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है। जो जो नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के जो वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में ये प्रतिवर्ष छः क्षेत्रों में दिया जाता है। जो छः क्षेत्र हैं वो शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। यह जो नोबेल पुरस्कार है जो छः क्षेत्रों में दिया जाता है, ये दुनिया का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है। नोबेल पुरस्कार जो है पहली बार 1901 में दिया गया था और जिस, जिसमें पुरस्कार के रूप में एक प्रशस्ति पत्र के साथ चौदह चौदह डॉलर की राशि प्रदान की जाती है। जैसा कि हमने अभी बताया कि नोबेल पुरस्कार छः क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है: भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान, अर्थशास्त्र, साहित्य, शांति। और ये जो नोबेल पुरस्कार है विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार है। नोबेल शांति पुरस्कार को छोड़कर जो छः क्षेत्रों में दिया जाता है उसमें से जो शांति का जो क्षेत्र है उसमें पुरस्कार को छोड़कर अन्य सभी क्षेत्रों के पुरस्कारों की जो घोषणा होती है वो स्वीडन में स्टॉकहोम में की जाती है। और जो शांति पुरस्कार की जो घोषणा है वो नॉर्वे के ओस्लो में की जाती है। जान लेते हैं कुछ अल्फ्रेड नोबेल के बारे में। अल्फ्रेड नोबेल का जो जन्म है वो 21 अक्टूबर 1833 में स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था और यह एक इंजीनियर और एक आविष्कारक थे और यह एक केमिस्ट भी थे। अल्फ्रेड नोबेल ने जो कुल 355 आविष्कार अभी तक किए हैं, जिसमें से डायनामाइट का जो आविष्कार बहुत ही महत्वपूर्ण था और जो नोबेल को जो डायनामाइट तथा इस तरह के जो विज्ञान के अनेक आविष्कारों की जो शक्ति का बखूबी समझ थी। तो जब नोबेल की मृत्यु हो गई थी, अल्फ्रेड नोबेल की जब मृत्यु हो गई थी 10 दिसंबर अठारह सौ छियानवे को इटली में हुआ था। उसके बाद उन्होंने अपने मृत्यु के पहले ही उन्होंने अपनी पूरी संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा उन्होंने एक ट्रस्ट के लिए सुरक्षित रख दिया था तथा उनकी जो इच्छा थी कि इस पैसे के ब्याज से हर साल उन लोगों को सम्मानित किया जाए जिनका काम इस आविष्कार या मानव जाति के लिए सबसे कल्याणकारी पाया जाए। तो स्वीडिश बैंक, जो स्वीडिश बैंक में जमा राशि के जो ब्याज से ही नोबेल फाउंडेशन द्वारा हर वर्ष प्रति वर्ष छः क्षेत्रों में सर्वाधिक योगदान के लिए पुरस्कार दिया जाता है। जैसा कि हमने बात किया था कि नोबेल फाउंडेशन के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है तो नोबेल फाउंडेशन की जो स्थापना थी वो 29 जून 1900 को हुई थी और 1901 से मतलब उसके अगले साल से ही ये नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा था और 1901 में प्रथम नोबेल पुरस्कार दिया गया था। वर्ष 2019 के नोबेल पुरस्कारों की जो घोषणा थी, जो इस, जो 2019 में नोबेल पुरस्कार की जो घोषणा थी वो अक्टूबर 2019 में की गई थी। और जो इस बार जो साहित्य का भी, साहित्य का जो नोबेल पुरस्कार मिलता है वो नोबेल पुरस्कार 2018 की भी घोषणा इसी वर्ष की गई, क्योंकि पिछले वर्ष जो 2018 में जो घोषणा होनी थी वो साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसी को नहीं मिला था, तो वो 2019 के साथ जो 2018 और 2019 दोनों का साहित्य के क्षेत्र में जो है पुरस्कार वो इस वर्ष घोषित किया गया है। तो 2018 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार अक्टूबर 2019 में घोषित किया गया। तो देख लेते हैं और भी इम्पोर्टेंट जो भी क्षेत्र हैं उसके अंदर और महत्वपूर्ण बातें। तो पहला देखते हैं चिकित्सा। चिकित्सा के क्षेत्र में अमेरिका के जो विलियम केलिन, ग्रेजग सेमेंजा और ब्रिटेन के पीटर रेडक्लिफ को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया है। और यह पुरस्कार उनकी खोज के लिए दिया गया है। तो उनकी खोज क्या है? उन्होंने ऑक्सीजन की उपलब्धता समझने और उसको अनुकूल बनने की कोशिकाओं की क्षमता उसमें ढूंढी है, जो कैंसर के इलाज के नए तरीके ढूँढने में मदद देगी। ये ये तीन व्यक्ति हैं जिनको ये नोबेल पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट देखते हैं रसायन शास्त्र, केमिस्ट्री के क्षेत्र में। तो इस साल 2019 में जो इस क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं वो जॉन बी गुड एनफ और स्टैनली विगिंटम और अकीरा योशिनो को नोबेल मिला है। तीनों ने मिलकर लिथियम आयन बैटरी विकसित की थी और इन बैटरियों का जो इस्तेमाल आज हर क्षेत्र में, जैसे अंतरिक्ष के क्षेत्र में इलेक्ट्रिक गाड़ियों और भी जो रोज़मर्रा की चीज़ों में बड़े स्तर पर किया जाता है, तो इसमें इन्होंने बहुत योगदान दिया है। इसमें जो एक हैं जो गुड इनफ हैं वो नाइनटीन सेवन ईयर्स के हैं और यह पुरस्कार जीतकर उन्होंने यह सर्वाधिक उम्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति बने हैं। नेक्स्ट देखते हैं फिजिक्स में, भौतिक शास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है ये ये पुरस्कार जो है 8 अक्टूबर 2019 को Royal Swedish Academy of Science Stockholm में दी गई। और यह कनाडा अमेरिका के जो जेम्स पीबल्स, स्विट्जरलैंड के माइकल मेयर और डिडियर क्लेलोज को इस क्षेत्र का नोबेल दिया गया है। और यह जो नोबेल दिया गया है इन्हों, इनको बिग बैंग के बाद जो ब्रह्मांड का विकास कैसे हुआ इसके लिए यह पुरस्कार इन्हें दिया गया है। ये लोग हैं जिन्हें यह नोबेल पुरस्कार दिया गया है। देखते हैं साहित्य के बारे में। तो जैसा कि हमने डिस्कस किया है कि 2019 में ही 2018 के जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार की घोषणा भी की गई थी, तो 2019 का जो पुरस्कार था साहित्य के क्षेत्र में वो पीटर हैंडके को दिया जाएगा। और जो ऑस्ट्रा ऑस्ट्रेलियाई जो मूल के लेखक हैं, जो पीटर हैंडके जो हैं वो ऑस्ट्रेलियाई मूल के लेखक हैं और जो पीटर को भाषा में नवीनतम प्रयोगों के लिए पुरस्कार दिया जा रहा है। और लेखिका के साथ साथ जो सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने वाली जो ओल्गा टोकारचुक को 2018 का साहित्य का नोबेल प्राप्त हुआ है। ये वो लोग हैं ओल्गा टोकारचुक, ये ओल्गा टोकारचुक हैं जिनको 2018 का साहित्य के क्षेत्र में उनको नोबेल पुरस्कार मिला है। और ये जो हैं फ्लाइट्स, जो इनकी एक पुस्तक है उसको उनके लिए इन्हें पिछले वर्ष 2018 का मान बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं शांति के क्षेत्र में। तो शांति के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है वो इथोपिया के प्रधानमंत्री जो हैं अबी अहमद, अबी अहमद को शांति का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार उनके देश के जो शत्रु थे इरिट्रिया जो एक देश है उसके सीमा संघर्ष सुलझाने के लिए दिया गया है। जो अबी अहमद हैं वो अप्रैल 2018 में ही इथोपिया के प्रधानमंत्री बने थे और अफ्रीका में जो लाल सागर के तट पर हॉर्न ऑफ अफ्रीका में स्थित जो इरिट्रिया देश है, तो 1993 में इथोपिया से ही वो अलग होकर एक स्वतंत्र देश बना था, किंतु उसके पाँच वर्ष बाद ही सीमावर्ती एक जगह है, एक शहर है बाडमे पर नियंत्रण को लेकर दोनों देशों के बीच जो सैन्य गतिरोध प्रारंभ हो गया था। तो उसी को सुलझाने में इन्हें इन्हें इस क्षेत्र का जो शांति के क्षेत्र का जो नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये हैं इथोपिया के प्रधानमंत्री।
देखते हैं अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भारतीय मूल के जो अभिजीत बनर्जी हैं और उनकी पत्नी एस्थर डफलो और माइकल क्रेमर को वैश्विक गरीबी खत्म करने के प्रयोग के उनके शोध के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अभिजीत बनर्जी जो फिलहाल मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं। उन्होंने 1981 में कोलकाता यूनिवर्सिटी से बीएससी और उसके बाद से उन्होंने अपनी जेएनयू से एमए और फिर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी की है। उनकी जो पत्नी है डफलो अब्दुल लतीफ़, वो भी जमील पॉवर्टी एक्शन लैब की वो सह संस्थापक भी हैं। तो फिफ्टीन फिफ्टी एट जो ईयर्स के अभिजीत बनर्जी हैं वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में इस पुरस्कार को पाने वाले भारतीय मूल के दूसरे अर्थशास्त्री हैं, जबकि पहले अर्थशास्त्री थे वो अमर्त्य सेन थे, जिन्हें 1998 में नोबेल पुरस्कार मिला था। नोबेल पुरस्कारों के इतिहास में छठा अवसर है जब पति पत्नी को यह पुरस्कार एक साथ दिया गया है। ये है अभिजीत बनर्जी और ये उनकी पत्नी। कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें जानना चाहिए, जैसे कि भारत में अभी तक केवल पाँच नागरिकों को ही नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। जैसे कि बाल अधिकारों के संघर्ष के लिए कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। फिर समाज सेवी मदर टेरेसा को 1979 में शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। भौतिकी के क्षेत्र में सी वी रमन को 1930 में और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार अमर्त्य सेन को मिला था। जैसे कि हमने डिस्कस किया कि अभी जो अर्थशास्त्री को मिला है और ये सेकंड जो थे अमर्त्य सेन थे और जो अभिजीत बनर्जी हैं वो पहले उनको इस साल ये पुरस्कार मिला है। और इसके अतिरिक्त जो है भारतीय मूल के जो हर गोविंद खुराना थे, जिसको चिकित्सा के क्षेत्र में और एस चंद्रशेखर को भौतिकी के क्षेत्र में और वेंकट रमन रामकृष्णन को रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, लेकिन वो पुरस्कार की घोषणा से पूर्व ही ये तीनों लोग अमेरिकी नागरिकता ग्रहण कर चुके थे, इसलिए ये भारतीयों की लिस्ट में नहीं आते हैं। इसलिए भारतीय मूल के और अभिजीत बनर्जी जो हैं 2019 में जिन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया है, वो भी अब भारतीय मूल के हैं, लेकिन वो अमेरिकी नागरिक हैं। और भारतीय मूल के वी एस नायपाल जो 2001 में साहित्य के क्षेत्र को में नोबेल पुरस्कार मिला था, लेकिन वो भी भारत के नागरिक नहीं थे। तो इस तरीके से हमने नोबेल पुरस्कार के बारे में कुछ हमने इम्पोर्टेंट बातें जानी और देखा कि 2019 में जो नोबेल पुरस्कार मिला था वो छः क्षेत्रों में किन किन व्यक्तियों को मिला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक के साथ। Thank you.